और राइड आपको दिखाने वाले हैं ड्यूक तो फिर सा आप है एक और नई वीडियो लेके बहुत ही बढ़िया यह वीडियो जैसे कि हारवा में कहता है थोड़ाचा भाई मुझे जल्दी करना चाहिए था पर जो भी आप थोड़ाचा डिले होगा इसके लिए बहुत बह सब्सक्राइब करना चाहिए यह वाली है इससे पहली वाली आती थी दो डियरल वाली वह बंद हो गई है और जीटी वाला भाई भी अपने नक्षेवाजी दिखाते हुए और यह वाली जो बाइक है वह है हमारे प्रिंस भाई की तो अभी यहां पर आजा साथ में तो कितन टाइम हो गया अभी आपको आर्टी लिए हुए पांच महीं नहीं हो गए और क्या सोच के अभी आपने आर्टी ली थी अच्छा और एस ऐसा क्यूंकि सिर्फ के अमें और बाइक के भी ती जैसे आर्म फाइव हो गई बजा नहीं पहले दोस्तों की आज सी मोड जनेशन थी तिक अब हमें बेशना पड़ी इस वह से मैं यह लिए इस पे सिर्फ हुआ अच्छा मतलब खेटियम यूजर्स ही है और आज इसका मेजर जो डिफरेंस रहना वाला वो सीची इसका ही है मतलब जीटाइस है पचासीची जादा पर इसको फियरिंग की वजए से ज्यादेश मिलता है स्पीड में अगर हम कंपे करें तो हां अगर हम पंची नेसमें कंपे करें तो ड्यूक जो है थोड़ा से ज् पोजीशन वह बिल्कुँ अप्राइट जिसकी वह से आपको टॉर्क इसमें थोड़ा ज्यादा फील होता है और आटी आपके फॉरेवर भाई फॉरेवर ग्रीन गाड़ी है रेस कॉम्पिटीशन गाड़ी का नाम है आर सी तो भाई इससे तो भाई पंगा लेना मैं सोसना हो सकता है कि आप लोग कैसे तो कि आरेस टूंड्रेट भी आती है कि अपने अपने सेग्मेंट में सबसे बेस्ट रहती है कुछ फीचर्स ऐसे हैं इसमें जो बाकिक गाड़ियां प्रोवाइड नहीं कराते वैल अभी हम कुछ पॉइंट को लेकर हम इसमें डिफ्रेंशिय है वह काफी लोगों से सुनने में आ रहा है कि यवाली आर्टी के लोग कुछ लोग को पसंद नहीं आया अब इसके पीचे का मैं आपको बताऊं लोगों के पॉइंट व्यू पर होता है जैसे कि भाई ने यह भाई को यवाली काड़ी ज्यादा पसंद आई काफी लोग हो ही लगती है और इसका जो थर्ड जेनरेशन आया अभी मैंने फिजिकली नहीं देखा है वह भी आता तो उसको भी रखके हम जरू कंपिया करेंगे अगर आप लोग कमेंट करोगे तो जरूर बागी बात करता है इसके पावर सेगमेंट की तो यह आती है आपके 200 CC में और व यह लिमिटेड एडिशन वाली बाइक है इसका जो कलर आता है वह थोड़ा से लिटेट बिट अलग आता पर यह बहुत ही बढ़िया लगता है दूर से चलते भी जब यह आते हैं बहुत बढ़िया लगता है एक्चुली थोड़ा सा अनॉइंग इसमार हो रहा है क्योंकि जीटी वाला बंदा पता नहीं किया चला बंदा हमें देखके कर रहा है कैमरे को देखके ऐसा कर रहा है ऑप यहीं से ले आ तो थोड़ा साभी डिस्ट्रिबेंस हो रहा उसके लिए बहुत बहुत सॉरी ऐसे लोग का मंकुछ भी नहीं कर दते हैं है ना अगर जैनर बहुत बढ़िया है क्योंकि इससे एक तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होता है प्लस ग्रिपिंग आपको बहुत इच्छी देखने को मिलती है और फिर बाई की हर छोड़ी से छोड़े सेग्मेंट में आपको बड़े सेक्शन का टाय भाई देखने को मिल जाएगा जो बहुत ही बढ़िया लगता है अभी बात करता है इसके अमुखले तो बाई है और तमागर देखे Bijremal सब करूंबार को यहीं बात करते हैं तो इसमें आपको खाली सिंगल राट दे रखी है जो थोड़ा सा बाई अनस्टेबल रहती है हाई स्पीड पर यह गाड़ी आपकी हाई स्पीड पर बिल्कुल स्टेबल रहने वाली है और बागी मेजर डिफ्रेंस इसमें ज्याद कुछ है नहीं हाँ एक ऐसकी सारी है स्केली पिर से फिरसें मैं बोल लहां और इसमें आपको कुछ ऐसा है इंस्ट्रॉमेंट क्रश्चर आं मतलब इसमें स्पीड ओमेटर टेख़ो मीटर और मिट को पिसे हैं जाले पाइप देखिरिए बहुता है है व्यंटर इतैंक्र को अर्डिंट कि तो यह थी कुछ अबाद स्टॉक आर्टी 200 की अब हम सुनते हैं मेरी बाइक की स्टॉक जैसे कि आप लोगा पता हुआ कि मैंने स्टॉक लगा रखा एक्जॉस्ट अभी थोड़े टाइम के लिए तो स्टॉक अब हम सुनते हैं अपनी ड्यूक टूफिफ्टी की और अब कर दिया थो यह यह थोड़ से गियर नवा कर दिया सब्सक्राइब दियुक अपर्णी टूफिटी में आपको दियुक अब्यूक टूफिटी में आपको कि अइसने को मिलती है जो आ प्योर आप यह का इसने को यह फैरल तो वह आपको मिलतैं गाड़ी दोनों अब ऑप टोनों ही अपने अपने से ज्बेस्ट ऐसे लिधा जेंड धेखर शर्म प्रसांति करता हुए हं फर्स after जो आता था उसका और second generation मैं उसके उपर ज्यादा प्रिफर करता हूं क्योंकि वह जाए अग्रेसिव लुक है ना वह बहुत ज्यादा मेजिंग लगता बस उसकी इस बाइक में आपको अग्रेसिव से यादा है इस बाइक में आपको comfort ज्यादा मिलेगा comparative टू पुरानी वाली है मैं कहूंगा ड्यूक से ज्यादा बेटर comfort उसमें आ रहा है तो यह था कुछ आज का रिव्यू उमीद करता हूं काफी आपको पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो वीडियो करना लाइक चैनल को करना सब्सक्राइब मिलता है अपने नेक्स वीडियो में तब तक दी एम जी प्रोडल